हेलो एवरिवन मेरा नाम है प्रीती और किचन गोल्स में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं आपके लिए लेकर आई हूँ 7 Days Healthy Breakfast Challenge जिसमें आज Day 3 की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी इससे पहले मेरे चैनल पर Day 1 और Day 2 की रेसिपी पढ़ी हुई है पीए सूजी का उत्तपम या रवा का उत्तपम भी आप इसको कह सकते हैं अलग-अलग जगा पर इसको अलग-अलग नाम से जान जाता है कहीं इसको रवा का उत्तपम बोलते हैं और कहीं पर इसको सूजी का उत्तपम इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी से थोड़ा कम सूजी का योज किया है जितना हम सूजी लेंगे उससे आधी क्वांटिटी में हमें यहाँ पर धही लेनी है तो जितनी मैंने सूजी लिए इससे आधी मैंने यहाँ पर धही लिए है और उसके बाद हम इसको mix करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका smooth better बनाएंगे इसको हम 10 मिनट के लिए ढखकर रखेंगे क्योंकि सूजी पानी में fall जाती है और वो कुछ time लेती है तो इसको इसको हम 10 मिनट के लिए रखेंगे तब तक हम आगे की preparation कर लेते हैं तो यहाँ पर मैंने यूज किया है एक प्याज, एक टमाटर, एक शिम्ला मर्च और थोड़ी धनिया की पत्तियां आप चाहें तो गाजर का भी यूज कर सकते हैं, इन सभी को हम बहुत छोटा छोटा बारिक बारिक चॉप कर लेंगे तो यहाँ पर मैं प्याज को चॉप कर रही हूँ और उसी तरह से फिर मैं टमाटर और शिम्ला मर्च को भी चॉप कर लूँगी सबजिया जितनी ज्यादा रहेंगी उत्तपम में हमारा उत्तमाब उतना ही हेल्दी बनेगा उत्तपम जो लोग वेट लोज कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत ही अच्छा सोर्स माना जाता है क्योंकि यह सूजी का बनता है और इसमें बैजिटेबल्स खूप सारी होती है अच्छी हेल्थ के लिए बहुत जरूरी है कि सुभे का नास्ता भी हमारा हेल्दी हो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कीजिएगा और आपकी जो भी क्वेरीज हो आप केमेंट सेक्षन में पूछ सकते हैं तो सारी सबजिया हो गई है चौप अच्छे से और यहाँ पर 10 मिनट भी हो गई है बैटर को रखे वे अब हम इसमें एड़ करेंगे एसबर टेस्ट, सौल्ट, धनिया पाउडर और काली मिर्च पाउडर इन सब को डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम देखेंगे कि हमारा बैटर थोड़ा गाड़ा है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे अब हमारा बैटर कुछ यह इस तरह का हो गया है, सो देखिए friends, इसके तिकनिस इस तरह की है, सो finally बैटर हो गया है, ready, अब gas on करके इस पे रखेंगे, अपना पैन और उस पे लगाएंगे घी, घी लगाने के बाद हम इस पे अपना बैटर डालेंगे, तवा तेज गर्म होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए, बढ़ना ये तवे से चिपक जाएगा, सो इस तरह से हम इसको हलका हलका फैला देंगे, तवे पर सूजी का बैटर फैलाने के बाद, अब हम इस पे हमने जितनी भी अपनी वेजेटेबल्स को चौप करके रखा हुआ तो हम सभी को इस पे थोड़ा-थोड़ा सा करके इस सरह से लगा देंगे, तो यहाँ पर मैंने अनियन लगा दिये हैं, और इसके साथी जो सिमला मर्श चौप की है, वो भी हम इस पे लगा देंगे, और इसके साथी धनिया पत्ती, तो देखिए फ्रेंड्स देखने में ये कितना अच्छा लग रहा है, देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ही ये स्वादिश्ट होता है, बच्चों को बड़ों को हर एज के लोगों को ये खाने में बहुत पसंद आता है सबजियों को फैलाने के बाद हम इसको हलका हलका सा धबा देंगे जिससे की सबजियां जब हम चीला पल्टेंगे अपना तो इस सबजियां सारी गिर ना जाए बलकि इसमें चीला में अच्छे से चिपक जाएं उत्तपम को एक साइड से पकने में लगबग 5-6 मिनट का समय लगता है तो देखिए फ्रेंट्स 5 मिनट हो गया है और ये साइडों से दिखने भी लगा है इसकी साइडे के सिख चुका है तो अब हम इसको दूसरी साइड से पलट देंगे तो देखिए ये एक साइड से कितना अच्छे से सिख चुका है अब सबजियों की साइड से हमने इसको पलट दिया है तो 5 मिनट बाद हम इसको फिर से पलटेंगे तो सब्जियों की साइट से भी अच्छे से सिख चुका है तोनों साइट से मेरा उत्तपम सिख चुका है अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे आप इसको नारियल की चटनी के साथ, धन्या चटनी या पुदिने की चटनी के साथ किसी भी चड़नी के साथ आप इसको खा सकते हैं तो देखिए आप कितने कम समय में सुभे का हेल्दी नास्ता बना सकते हैं और अपने इस दिन की शुरुवात एक अच्छे नास्ते के साथ कर सकते हैं तो आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी जरूर बताईएगा वीडियो को ज्यादे से ज्यादे लोगों तक शेयर कीजिएगा और भी अच्छे अच्छी रेसिपी को जानने के लिए मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिएगा